Guys, OnePlus Note 2 मेरे पास आया और एक मैं giveaway कर रहा हूँ आप लोग को देने के लिए आप मेंसे कोई बंदा बिल्कुल free of cost इस phone को जीत सकता है बश जल्दी से चैनल को subscribe कर लो कैसे जीतना है वो मैं आपको बता दो बिल्कुल गाइस ऐसे आया फोन मार्किट में अपनी बिल्कुल धमागे से इसने प्लेस बनाई है मेरे इसाब से अगर मैं इस फोन की बात कुरता स्पेसिफिकेशन बहुत जादा कमाल की रह जाती है और उपर से OnePlus का ब्रैंड नेम भी है तो आज इसी के बारे में बात करेंगे है OnePlus Node 2 और मैंने जो है 30,000 उपर काई खरीदा है क्योंकि जो इसका 20,000 वाला वो कभी नहीं मिलने वाला आपको वो बहुत लगी लोगों को मिलने वाला है मिरे नाम है संचित और आप दिख रहे है आज इसके बारे में बात करेंगे तो कुछ ऐसा आमें बॉक्स देखने हो मिलता है और इसको ओपन करते है सबसे उपर हमें फोन रखाव मिल जाता है तो इसको अभी के लिए यहां रख देते हैं मैंने नहीं देखा है फोन कैसा है और यह वाला पाउच हमें देखने को मिलता है और केस तो यहां पर बहुत अच्छा देखने हो मिल जाता है एक अलग सा टेक्शर भी इसके अंदर और इस वाले पाउच के अंदर गाइस बहुत कुछ देखने हो मिल जाता है सिम जेक्टर भी यहीं पर है और देखो गाइस कितनी सारी डॉक्युमेंटेशन देखने हो मिलती है और वनप्लस के स्टिकर भी यह बहुत कूल लगता है यहां पर नोड का वल श्टिकर भी है और यहां पर जो में 65 वाट का चार्जर देखने हो मिल जाता है और साथ में एक जो है केबल देखने मिलती है चार्जिं के लिए तो इसका प्लास्टिक खटा देते है गाइस और कुछ ऐसा दिखता है एफोन बसी भी टादेते है हम लोग और पूरा वन प्लस नाइन की लुक देदी है मतलब सच मैंस लग रहा है कि मैंने वन प्लस नाइन को ओल्ल करके है और नो डाउट इन लोगों ने बहुत अच्छा काम किया और मैं मैं सूत है कि वन प्लस नोड को डिसकंटीनियू कर दिया परले में को लगा था कि ब्राइन ना इसे कुछ खेल रहा है कि वह वन प्लस नोड सी खरीदे लोग लेकिन वन प्लस नोड टू आने वाला था य और कुछ जादा ही कूल बनाया है मुझे बहुत अच्छा लगाया इसको बस हैवी है अभी मतला फर्स इंपरेशन में हलका सा हैवी लग रहा है चलो इसको पूरे टेस्ट कर लिया और एक बात मैं अप लोग को बताता हूं लेकिन अन्नेसेसरी हीट मिल रही है इस फोन को म पीछे की साइड जो हमें पूरा ग्लास देखने मिलता है जो की फ्रॉस्टेट फिनिश के साथ है और और अवरोल इसको बहुत अच्छा लुक दे रहा है और कैम्रा मोटली बहुत जादा कूल है और अपर से अलर्ट स्लाइडर को भी मैंटेन किया है और बहुत अक्छे है पिल जाते है और यह वन प्लस का लोता यह पोन है जो कि भह सारे 5G वैंट के साथ आता है सोचो ओछो वन उन प्लस नाइन इन सब का क्या होगा क्योंकि इनकर सस्ते वाला फोन जो है सारे वाले लेकर आरह तो सारे नहीं मतलब बहुत बहुत कूल बात बनती है ऊपर से देखने मिलते हैं जो कि बहुत जादा लाउड है और जो अंडर डिस्पे फिंगर्पिंट स्कैनर है वो भी बहुत सही और प्रीमिम टच भी दे रहा है और प्रीमिम से मुझे याद आ है फोन जो ए एन एफ सी भी लेकर राता है तो यहां पर आसे लग रहा है कि कहीं पर भी कुछ कट ही नहीं किया है वैसे अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे है तो निचे सब्सक्राइब बिटर में लेगा उस पर क्लिक कर दो भाई ऐसे ग्रेट कॉंटेंट हम लाते रहते है और बहुत सालों से मैं फोनों को रिव्यू कर रहा हूं तो अच्छा खास एक्स्प का रिफ्रेश रेट देखने हो मिलता है जो कि कम नहीं है मतला मेरे को गलत में समझना फिर भी बहुत फ्लूइड महसूस होता है फोन काफी स्मूध है कोई दिकत नहीं है इस चीज के अंदर लेकिन जो कॉंपेटिशन हो गया जैसे की रियल मी या फिर पोको सब जो है 120 हर् बहुत ही स्वीट रहता है गोरिला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन भी है वीजल जो है काफी पत्ते देखने मिल जाते है पंचोल कैमरा भी है और जो फ्लूइड एमले डिस्प्ले ओ कलर बहुत अच्छ दिखा रही है मैं लॉंग टेस्ट करूँगा फिर आप लोग को सब और इसलिए लोग इनको खरीटते आया है बट आप लोग को बता देता हूं कि अब जो है ओपो और वन प्लस एक ही हो चुक है इनका जो सॉफ्ट्वेर है वो उनका कोड बेस जो है एक हो चुक है इतना समझ लो लेकिन मैं आप लोग को है पर स्पिस्टेक्शन से बताता इस फोन के अगर मैं सो कंपेर करूं रियल मी से या फिर फिर पोको से तो इसके फिर भी कम आ रहे है यह मुझे सेंसलेस लगा थोड़ा सा कि कम स्कोर्स आये क्यूं पहली बात में और मैं आप लोग को बताता हूं मैंने इन दिनों में सारे फोन यूज कर लिये है पोको पो इसको टेस्ट करने के लिए मैंने CPU थ्रॉटलिंग रन किया था इस ग्राफ को देख के आप लोग समझ सकते हो कि थोड़ी देर बाद परफॉर्मेंस डाउन हो गई है बट जादा डाउन नहीं गई अगर होती तो वह बहुत बड़ा इसू बन जाता जिसको ग्राफ समझ मे अच्छे आया है और मैंने इसके बीजे माई भी रन किया आप लोग को गेम प्ले देखना बड़ा पसंद है तो उसके अगर मैं बात करो तो HDR अल्ट्रा में ये गेम चल रहा था और इसको थोड़ा बुद गेम प्ले आप लोग देखी रहे हो थोड़ा सथ धंग से देखो साथ मैंने एसफाल 9 भी खेला और उसमें कोई भी प्राब्लम नहीं हुई मेरे को उसके स्मूध गेम प्ले देखने को मेला और यही मैटर करता है वैसे काईस वनप्लेस ऐना ऐसा ब्राइंड चेंज तो हो गया है क्योंकि ना मैंने देखा जैसे ही फोन ओन किया मैंने इसक करता है तो यह सब चीजे मतलब हजम सही नहीं थी पहले पॉइंट में बट मैं समझ रहा हूं भाई अब ओपो जो है और वन प्लस एक और ना तो चीजे बदलेंगी लेकिन एक और बात में आप लोग को बताता हूं जिसके बारे में कोई भी बात नहीं कर रहे है सरिफ ने को बहुत सही तरह के से मैनेज करता है और यह सब कुछ मैटर करता है अगर आवीड रिकॉर्ड करते हो तो यह सारे फीचर बिल्कुल वेलकम होते है यूजर्स की तरफ से बट मैं ओवर पॉजटिव नहीं होने वाला मैं नहीं चाहता कि वन प्लस के फोनों में एड्स आने इसका प्रोसेसर देखते है क्योंकि 6NM यह कूल चीज है बाकि 65W की चार्जिंग बहुत पास्ट है अगर मैं बात करूँ जीरो से 98% फोन जो है 30 मिनट में चार्ज हो जाता है मेरे साब से बहुती कूल बात है खेर अगर मैं आप लोगों से बात करूँ कैमरे के बारे में तो यहां पर जो ए ट्रिपल कैमरे सेट अप देखने मिलता है बैक साइड में ध्यान चा सुनना कुछ नए ना क्योंकि 50 प्लस 8 प्लस 2 का ट्रिपल कैमरे सेट अप है और जो फ्रंट कैमरे वो 32 मीगापिक्सल का है कितनी अजीब बात है जो बाकी वनप्लस के 9 सीरीज वाल में 16 मीगापिक्सल का फ्रंट कैमरे यहां पर 32 है चलो मैं आप लोग को फोटोस दिखाता हूं अगर वे फोटोस के बारे में बात को तो तो दिखो अभी तक तो मैं कहुआ अबव एवरेज या ओके फोटोस आ यह मैंने बहुत सरी टेस्टिंग की है जनरली मैं फर्स्ट मैंने टेस्टिंग करता नहीं हूं बट मैंने फील किया कि स्किन टोन वगारा तो बहुत अच्छी मैनेज कर रहा है वहां पर मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है इन फेक्ट डाइनमिक रेंज जैसी टेकनिकल चीजे भी बिल्कुल सही तरीके सी है मतलब फिट कर चलता है मुझे यह भी महसूस हुआ कि OnePlus इसको 100% और भी बेटर कर सकता है क्योंकि यहां पर सेंसर बहुत अच्छा देखने हो मिलता है कर अगर मैं फ्रेंट केमरे के बात करो तो यहां पर भी बहुर अच्छी रिजल्ट्स आये है मैंने लाइट के अगींस्पी फोटो खीची थी वो भी इसने सही तरीके से लाइक प्रोसेस की है और ऐसे पोट्रेट वगएर भी खीचे से लाइक अभी जो है कैमरा में बोलूगा प्राइस सेग्मेंट को देखते हुए अबव एवरेज है और रियल्मी X7 Max के मुकाबले का है अभी तक मुझे वह बैस लगा था और उसक 60 fps ने कर सकते हैं और फ्रंट से भी आफ सरिफ 1080p 30 fps रिकॉर्ड कर सकते हो तो कुछ चीज़ों को भाई डाउन 100% ने कर रहा है अब इना कंक्लूजन के बारे में बात करते हैं कि यह फोन एक्जाक्टली में है कैसा तो मेरे इसाब से हम इसको बहुत प्यार से फ्लैक्शिप फोन आगया और बहुत सारे आगया और सच में सारे ही अच्छे है तो अन सब को अगर मैं देख चलो ना सब अपनी जगा पर अच्छा काम कर रहे है बट हाँ यहां यहां पर जब वन प्रस का ब्रैंड नेम इनकी ऑक्सिजन ओस और इनका जो मिलाब वादा भी है कि तीन सा बाते लगी जो आप लोग को बतानी चाहिए और कुछ इंट्रस्टिंग बाते भी थी यहां पर वीडियो खतम जाती है और अगर आप जीतना चाहते हो तो नीचे गाइस डिस्क्रिप्शन में आपको ग्लीम की लिंक मिल जाएगी वहां पर जाओ एंटर करो और साथ में च